नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे Inguinal Hernia में यूज़ होने वाली 3d mesh के बारे में। 3d meshes अलग अलग साइज़ में आती हैं और लेफ्ट और राइट साइड की अलग अलग आती हैं। नॉर्मल मेश जो है वो डिफरेंट sizes में आती हैं, लेकिन उसमें लेफ्ट और राइट में डिफरेंस नहीं होता, इसीलिए डॉक्टर्स को ये पूरा स्टॉक रखना पड़ता है और डिपेंडिंग अपॉन पेशेंट को किस साइड का hernia है और पेशेंट का साइज़ कितना बड़ा है उसके हिसाब से ही हम ये मेश नाप कर उसे डिप्लॉय करते हैं। 3d mesh का मतलब है कि उसमें एक थर्ड डायमेंशन है। अब तक जो मेशेस थी वो flat meshes थी, जैसे कि एक कागज़ होता है जिसकी एक लेंथ होती है और एक ब्रेथ होती है। लेकिन इंग्वाइनल रीजन में जब हमारा जो hernia है वो बोन के रीजन के अंदर होता है तो वो रीजन flat नहीं होता, वो कहीं से उभरा होता है और कहीं से उसका डिप्रेशन होता है। जैसे कि हमारा हाथ है, flat mesh बिल्कुल flat रहती है और अगर आपका hernia पेट पे है, कहीं नेवल के आसपास है, तो ये flat mesh उसमें आसानी से फ्लैटली रखी जा सकती है। लेकिन जब इसी मेश को हम Inguinal Hernia यानी हड्डी के रीजन के पास लगाते हैं तो वहाँ जो जगह है वो उभरी हुई रहती है, इसलिए ये बिल्कुल सटी हुई नहीं रखी जा सकती। और इसी रीज़न से 3d mesh बनाई गई है जिसकी जो शेप है वो हमारी हड्डी के हिसाब से या हमारे इंग्वाइनल रीजन की शेप के हिसाब से बनाई गई है। जैसे कि एक पेन का जो कैप है, अगर उसी पेन का स्पेसिफिक कैप हम उसमें फिट करते हैं तो अपनी एग्जैक्ट जगह लेकर बिना किसी लॉकिंग मैकेनिज्म के वो लॉक हो जाता है। इसी तरह अगर ये मेश की शेप हमारे इंग्वाइनल रीजन के साथ मैच करती होगी तो वहाँ जाकर वो अपने आप ही अपने रीजन में लॉक हो जाएगा और उसे बहुत ज़्यादा फिक्सेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और हम बड़े इजीली और बड़े क्विकली उसे वहाँ पे टिका पाएंगे। अगर इसे हम ज़्यादा स्टिचेस नहीं लगाते हैं उससे क्रॉनिक पेन होने का भी चांस कम हो जाता है। यानी कि अगर हम बहुत सारे पेशेंट्स को जाली लगाने के बाद उसमें कई सारे स्टिचेस लगाते हैं तो कुछ पेशेंट्स में अगर उस स्टिच के अंदर कोई नर्व एंट्रैप हो जाए तो पेन रहने का इंसिडेंस हो सकता है। लेकिन अगर ये 3d mesh लगाई जाएगी और हम एक्स्ट्रा स्टिचेस नहीं लगाएंगे तो क्रॉनिक पेन का इंसिडेंस कम हो सकता है। ये मेश नॉर्मल मेश के मुकाबले से हल्की सी महंगी होती है क्योंकि ये नई टेक्नोलॉजी है। कंपनी को इंश्योर करना पड़ता है कि जब हम मेश को लगाएं तो वो 3D shape में ही रहे, वो अपनी पैकिंग के बाद वापस flat ना हो जाए, इसलिए इसकी कॉस्ट कुछ हद तक ज़्यादा है। आप जब Inguinal Hernia surgery करवाने जाएं तो अपने डॉक्टर के साथ ज़रूर सलाह कीजिए। अगर आप इंश्योरेंस में करवा रहे हैं या अदरवाइज़ आप अफोर्ड करते हैं तो ईज़िली आप ये मेश एक्सप्लोर कीजिए और इसका फ़ायदा लीजिए। Thank you.